दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है उन सब लोगों के लिए जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं और जिन्हें ये डर है कि पंचायती राज के आदर्श आचार संहिता एवं पंचायती राज चुनाव की वजह से एग्ज़ाम्स में दिक्कत नहीं आए, क्योंकि अगर सेम डेट क्लेश होती तो फिर आपके एग्ज़ाम्स में दिक्कत आती। इस वीडियो पे हम इस बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे और इसके लिए एक काफ़ी उच्च स्तरीय बैठक भी हुई है, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। दोस्तों आपने अगर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियोज़ को लाइक करें, उन पर कमेंट करें एवं अगर आपने हमें टेलीग्राम पे जिन ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का हमने लिंक दे रखा है, वहाँ पे आप ज्वाइन करें। साथ ही reet level 1 व रीट लेवल की online classes, first grade classes, psychology classes, psychology MCQ के लिए आप चैनल पे जाए और हमने इसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो महत्वपूर्ण खबर देखते हैं दोस्तों, पंचायत चुनाव चार चरणों में कराने की तैयारी, पंद्रह से बीस दिसंबर के बीच आचार संहिता। तो दोस्तों पंचायती राज चुनाव चार चरणों में होंगे और पंद्रह से बीस दिसंबर के मध्य आपकी इसकी आदर्श आचार संहिता लग जाएगी। लेकिन क्या चार चरणों में जो पंचायती राज चुनाव होगा उसके बीच प्रथम श्रेणी अध्यापक भर्ती होगी? तो हम पूरी खबर देखते हैं। नगर निकाय चुनाव संपन्न होने के साथ ही राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत आम चुनाव 2020 की तैयारियां तेज कर दी है। इस कड़ी में गुरुवार को राज्य निर्वाचन आयोग के आयुक्त पी एस मेहरा ने गृह व पुलिस विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की। तो दोस्तों पंचायती राज चुनाव को लेकर जो निर्वाचन आयोग है उनके आयुक्त श्रीमान पी एस मेहरा जी ने गृह व पुलिस विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की है और इस बैठक से माना जा रहा है कि पंचायती राज चुनाव चार चरणों में हो सकते हैं। और इस बैठक से माना जा रहा है कि जो पंचायती राज चुनाव हो चार चरणों में हो सकते हैं, जबकि पिछली बार तीन चरणों में हुई थी। वही आचार संहिता भी पंद्रह से बीस दिसंबर तक लग सकती है। अब महत्वपूर्ण गौर करने की चीज़ दोस्तों, ये जो डिब्बा मैंने आपको बनाया उसके लिए है कि पंद्रह से बीस दिसंबर के बीच आचार संहिता लगेगी और जनवरी के तीसरे सप्ताह में प्रथम चरण का मतदान संभव हो सकता है। तो दोस्तों तीसरा चरण का मतलब ये हुआ कि आपकी बीस तारीख के बाद, बीस जनवरी के बाद प्रथम चरण के मतदान होंगे, यानी पहले व दूसरे हफ्ते के अंदर, सप्ताह के अंदर आपके मतदान नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपके जो एग्ज़ाम है तीन से तेरह जनवरी तक, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी पंचायती राज चुनाव को लेकर, क्योंकि जो प्रक्रियाधीन भर्ती होती है उस पर आदर्श आचार संहिता का कोई असर नहीं होता। उसकी जो प्रोसेसिंग शुरू हो गई वो प्रोसेसिंग आगे चलती रहती है। इसलिए पंचायती राज चुनाव आपके इस पे अधिक जो एग्ज़ाम्स हैं उन पे दिक्कत नहीं करेगा। सचिवालय स्थित आयुक्त के कक्ष में हुई बैठक में पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था एम एल लाठर, गृह विभाग के सचिव एल एन मीना, आयोग के सचिव श्याम सिंह राजपुरोहित, उप सचिव अशोक जैन सहित कई अधिकारीगण उपस्थित रहे। इस दौरान जनवरी फरवरी माह में होने वाले आम चुनाव, पंचायत आम चुनाव 2020 के दौरान पुलिस बल की उपलब्धता, उनके नियोजन की कार्य योजना और कानून व्यवस्था से जुड़े अन्य मामलों पर चर्चा की गई। परिसीमन के बाद राज्य में अड़तीस पंचायत समितियों और बारह सत्तावन ग्राम पंचायतों की बढ़ोतरी को देखते हुए चुनाव व्यवस्था के लिए अतिरिक्त पुलिस बल की आवश्यकता जताई गई। तो दोस्तों, जो भी आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं वो बहुत अच्छी प्रकार से तैयारी करें, क्योंकि इन डेट्स के अंदर आपके चुनाव पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है एवं आप अपनी तैयारी को आगे निरंतर करते रहें। धन्यवाद दोस्तों, अन्य महत्वपूर्ण खबरों के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें।